आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा कि जी ट्वेंटी समूह की अध्यक्षता भारत के लिए विश्व की भलाई और विश्व कल्याण का एक बड़ा अवसर है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, अपने गाँव शहर के प्रति गर्व की अनुभूति कराने का उत्सव है गौरव दिवस। हिमालय से आ रही उत्तरी हवाओं के कारण प्रदेश में बढ़ी ठंड और फीफा विश्व कप में आज रात ग्रुप ई में स्पेन और जर्मनी का होगा मुकाबला। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा कि जी ट्वेंटी समूह की अध्यक्षता भारत के लिए विश्व की भलाई और विश्व कल्याण का एक बड़ा अवसर है। आज आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि जी ट्वेंटी की विश्व जनसंख्या में दो तिहाई, विश्व व्यापार में तीन चौथाई और विश्व सकल घरेलू उत्पाद में पिचासी प्रतिशत की भागीदारी है। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत ने एक धरा, एक परिवार और एक भविष्य का नारा दिया है, जो वसुधैव कुटुम्बकम के प्रति हमारे संकल्प को प्रदर्शित करता है। प्रधानमंत्री ने विद्यालयों, महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों से अपील की कि वे जी ट्वेंटी से जुड़ी चर्चाओं, बहसों और प्रतियोगिताओं के अवसर सृजित करें। सरकार ने केंद्रीय बजट 2023-24 के लिए लोगों के सुझाव और विचार आमंत्रित किए हैं। जनभागीदारी की भावना के अनुरूप बजट प्रक्रिया को समावेशी और सहभागितापूर्ण बनाने के लिए वित्त मंत्रालय हर वर्ष देश के नागरिकों से बजट पर सुझाव मांगता है। मंत्रालय ने लोगों से अनुरोध किया है कि अपने विचार और सुझाव दें, जिससे भारत को समावेशी विकास के साथ मजबूत अर्थव्यवस्था में बदला जा सके। सुझाव भेजने की अंतिम तारीख 10 दिसंबर है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि शहर और गाँव के गौरव दिवस स्थानीय निवासियों में अपने क्षेत्र के प्रति गर्व की अनुभूति कराने और विकास में उन्हें सहभागी बनाने का उत्सव है। मुख्यमंत्री श्री चौहान 29 नवंबर को मनाए जाने वाले सीहोर के गौरव दिवस की तैयारियों के संबंध में समीक्षा बैठक को वर्चुअली संबोधित कर रहे थे। इस दिन अमर शहीद कुंवर चैन सिंह की छतरी पर पुष्पांजलि अर्पित की जाएगी। साथ ही अंग्रेजों से संघर्ष में शहीद हुए तीन सौ छप्पन सैनिकों की स्मृति में शहीद स्थल पर कार्यक्रम किया जाएगा। टाउन हॉल में आयोजित कार्यक्रम में सीहोर की प्रतिभाओं का सम्मान किया जाएगा। राज्यपाल मंगुभाई पटेल ने कहा कि एनसीसी दुनिया का सबसे बड़ा वर्दीधारी युवा संगठन है। यह चरित्र निर्माण, नेतृत्व क्षमता के साथ निस्वार्थ सेवा भाव के मूल्यों को विकसित करता है। उन्होंने कहा कि नेशनल कैडेट कोर एनसीसी राष्ट्र के प्रति समर्पित नागरिकों का निर्माण करती है। राज्यपाल श्री पटेल शौर्य स्मारक भोपाल में एनसीसी स्थापना दिवस की चौहत्तरवीं वर्षगांठ एवं पिचहत्तरवें वर्ष के शुभारंभ अवसर पर समारोह को संबोधित कर रहे थे।
एनसीसी अधिकारियों द्वारा युवा वर्ग को सैन्य प्रशिक्षण देकर सैन्य गतिविधियों से अवगत कराने और अनुशासन में रहते हुए देश प्रेम की भावना विकसित करने का महत्वपूर्ण कार्य किया जा रहा है। संविधान दिवस के अवसर पर आज विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम से प्रादेशिक समाचार एकांश ने खास बातचीत की। श्री गौतम ने संविधान दिवस के विभिन्न पहलुओं पर प्रकाश डाला। उन्होंने विधानसभा में तकनीकी के इस्तेमाल पर भी जानकारी दी। इस बातचीत को आप विस्तार से आज रात सवा आठ बजे सुन सकते हैं। इसका प्रसारण आकाशवाणी के भोपाल केंद्र सहित सभी केंद्रों से किया जाएगा। अब समाचारों में वक्त है एक छोटे से अंतराल का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR न्यूज़ भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या AIR न्यूज़ ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। नर्मदापुरम जिले में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए जिला प्रशासन बावन सप्ताह बावन इवेंट के तहत लगातार नई गतिविधियाँ संचालित कर रहा है। इसी के तहत आज से तीन दिवसीय एस्ट्रोनॉमी इवेंट का आयोजन हर्बल पार्क में किया जा रहा है। यह आयोजन शाम साढ़े छह बजे से शुरू हुआ है, जो रात नौ बजे तक चलेगा। इस इवेंट के दौरान खगोल विज्ञान के विशेषज्ञ एस नटराजन तारामंडल ग्रहों और उपग्रहों के विषय में विस्तार से जानकारी देंगे। प्रदेश में तेज ठंड पड़ रही है। पिछले 24 घंटों के दौरान कई हिस्सों में कड़ाके की ठंड से लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। राजधानी भोपाल में बीते तेरह साल बाद बीती रात सबसे सर्द रही। हिमालय से आ रही उत्तरी हवाओं के कारण भोपाल और उसके आसपास के तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। अभी चार से पांच दिन प्रदेश भर में इसी तरह तापमान में उतार चढ़ाव बना रहेगा। इंदौर में बीते तीन साल में सबसे सर्द रात रही। अभी पचमढ़ी सबसे ठंडा इलाका बना हुआ है। मौसम वैज्ञानिक ने बताया कि हिमालय से आ रही उत्तरी हवाओं का जोर सीधे भोपाल और उसके आसपास के क्षेत्रों पर पड़ रहा है। सिवनी में न्यूनतम तापमान सामान्य से पांच दशमलव एक डिग्री सेल्सियस तक कम चल रहा है। नौगांव और रतलाम में रात का पारा भोपाल के बराबर ही तीन दशमलव एक डिग्री सेल्सियस पर पहुँच गया है। झांसी मंडल में रेलवे के काम के चलते भोपाल से होकर जाने वाली दरभंगा अहमदाबाद साप्ताहिक एक्सप्रेस सहित छह स्पेशल ट्रेन 28 नवंबर से रद्द कर दी गई हैं। इसके साथ ही उत्तर मध्य रेलवे में दो स्टेशन के बीच निर्माण कार्य के चलते गोरखपुर यशवंतपुर एक्सप्रेस समेत पांच ट्रेनों के रूट बदले गए हैं। 28 नवंबर को दरभंगा अहमदाबाद साप्ताहिक एक्सप्रेस स्पेशल, उनतीस और तीस नवंबर को पुणे लखनऊ जंक्शन साप्ताहिक एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेन रद्द रहेगी।
राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने कहा कि फिजियोथेरेपी के जरिए संपूर्ण स्वास्थ्य को ठीक रखा जा सकता है। इस दिशा में शोध एवं अनुसंधान के और अधिक प्रयास किए जाना चाहिए। राज्यपाल श्री पटेल रविवार को गांधी मेडिकल कॉलेज के सभागार में हुई एक दिवसीय आरोग्य भारती की राष्ट्रीय फिजियोथेरेपी कॉन्फ्रेंस को संबोधित कर रहे थे। फीफा विश्व कप में आज ग्रुप ई के मुकाबलों पर सबकी नजर रहेगी। देर रात साढ़े बारह बजे स्पेन और जर्मनी आमने सामने ग्रुप एफ में बेल्जियम का मुकाबला मोरक्को से हो रहा है। रात साढ़े नौ बजे क्रोएशिया और कनाडा के बीच मुकाबला खेला जाएगा। ग्रुप डी में फ्रांस डेनमार्क को हराकर अंतिम सोलह में पहुंच गया है। हैमिल्टन में भारत और न्यूजीलैंड के बीच दूसरा एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच वर्षा के कारण रद्द हो गया है। तीन एक दिवसीय क्रिकेट मैचों की श्रृंखला में न्यूजीलैंड पहला मैच सात विकेट से जीतकर एक शून्य से आगे है। तीसरा और अंतिम मैच तीस नवंबर को क्राइस्टचर्च में खेला जाएगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण एवं जल शक्ति मंत्री प्रहलाद पटेल ने सागर जिले के खुरई में दो करोड़ की लागत से बने वीरांगना रानी अवंतीबाई सामुदायिक भवन का लोकार्पण किया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज खरगोन जिले की बड़वाह विधानसभा के ग्राम डुड़गांव में विधायक सचिन बिरला की बेटी के शादी समारोह में सम्मिलित हुए। आज सीहोर की श्यामपुर तहसील के पड़ियाला पंपापुर से पार्वती नदी में काली रेत का अवैध उत्खनन करते हुए खनिज विभाग की टीम ने एक पोकलेन मशीन और दस ट्रैक्टर ट्रॉली जब्त किए हैं। गुना कलेक्टर की अध्यक्षता में 28 नवंबर को समय सीमा बैठक का आयोजन किया जाएगा और बैतूल जिले के ग्राम रिधौरा में खेत में बने मकान में आग लग जाने के कारण चार मवेशियों की मौत हो गई, जबकि दो मवेशी झुलस गए। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा कि जी ट्वेंटी समूह की अध्यक्षता भारत के लिए विश्व की भलाई और विश्व कल्याण का एक बड़ा अवसर है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि अपने गांव शहर के प्रति गर्व की अनुभूति कराने का उत्सव है गौरव दिवस। हिमालय से आ रही उत्तरी हवाओं के कारण प्रदेश में बड़ी ठंड और फीफा विश्व कप में आज रात ग्रुप ई में स्पेन और जर्मनी का होगा मुकाबला। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अनुमति दीजिए। नमस्कार।